खतरनाग बीमारी की वज़े से पहले ही 2020 मनहूस साबित हो चुका है 2020 की शुरुआत में ही कई दिक्कज स्टार्स दुनिया छोड़ कर जा चुके हैं रिश्ची कपूर, इर्फान खान और बाजित के बाद सुशान्त देश के लिए सबसे बड़ा जटका था शुशान्त मामले को शायद कोई भूल भी नहीं सकता शुशान्त मामले को अभी एक महिना भी नहीं हुआ कि फिर से इंडस्ट्री को बड़ा जटका लगा है हैरानी वाली बात तो यह है कि जैसे सुशान्त दुनिया छोड़ कर गए वैसे ही 30 साल के कंणर एक्टर सुशील गोबड़ा गए शुशान की तरह सुशील ने का मुम्र में गलत कदम उठा लिया हलाकि सुशील के जाने की वज़ा तो सामने नहीं आई है लेकिन इंडस्ट्री में ऐसी खबरे हो नहीं है कि वो काफी वक्त से काम ना मिलने की वज़े से परिशान थे एक्टर की आखरी फिल्म भी जल्दी रिलीज होने वाली थी लेकिन उससे पहले सुशील ने दुनिया छोड़ दी सुशील के जाने से हर कोई हरान है सुशील टीवी शोव अंथापुरा में लीड रोल प्ले कर रहे थे टीवी शोव के लावा सुशील की पहली फिल्म सालगा रिलीज होने वाली थी जिसमें वो पुलिस अधिकारी की भूमिका निवाते नजर आने वाले थे इस फिल्म से ही डिरेक्टर दुनिया विजय डेव्यू कर रहे थे शोव अंथापुरा के डिरेक्टर अरविंद कौशिक ने फेस्बुक पर एक पोस्ट के जरीए लिखा बेहत दुख भरी ख़वर मैंने सुनी सुशील को बड़ा नहीं रहे उनकी आतना को शांती मिले डिरेक्टर ने कहा कि इस वक्त देश बहुत बुरे हाला से गुजर रहा है एक तरफ जहां बीमारी से लोग जंग लड़ रहे हैं तो दूसरी तरफ काम ना मिलने से लोग जंग हार रहे हैं मैं तो यही कहुँआ कि इस वक्त हर चीज का सेलुशन सिर्फ यही नहीं है जो सुशील ने किया बल्कि होसला रखो और यही समय आपको मजबूत बना रहा है प्लीज मजबूत बनकर इस बुरे वक्त का सामना करो ना कि जिन्दगी खत्म करो मिलम न्यूस रपोर्ट